तो ये आपके सामने क्वेश्चन है, देख सकते हैं, find the moment of inertia of the channel section. और चैनल सेक्शन कैसा है, C टाइप का है, ठीक है। चैनल जो सेक्शन दिया हुआ है वो C टाइप का ये चैनल सेक्शन दिया हुआ है और इसका moment of inertia find out करने के लिए बोला है। और इसका Moment of Inertia जब फाइंड आउट करेंगे, ध्यान से समझना कि इसका Moment of Inertia find out करने का, इसके प्रीवियस भी ये क्वेश्चन नंबर टू का डी है और वाला है, ठीक है। तो इसका Moment of Inertia कैसे कैलकुलेट करेंगे वो चीज़ें थोड़ा सामने जिक्र कर लेना है कि ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए और आप इसके बेस पे इसके कॉन्सेप्ट को समझेंगे ना तो बहुत बेटर रहेगा, ठीक है। सबसे पहले तो आप ट्राई करो, एक बार पहले ये वीडियो को देख के लिख लो जो भी मैं लिखा रहा हूँ, उसके बाद दूसरी बार देखोगे ना तो कॉन्सेप्ट को समझो क्या मैं समझाना चाहता हूँ कि ताकि आपको आइडिया मिल जाए। सबसे पहले जब भी Moment of Inertia find out करनी हो किसी भी सेक्शन का, तो आपने क्या कर लेना है कि सबसे पहले ध्यान देना इम्पोर्टेंट ये है कि सबसे पहले इस सेक्शन में देख लेना कि ये सेक्शन सिमेट्रिक है या नहीं है। सिमेट्रिक अगर होगा ना तो हमें डायरेक्टली एक्स बार वाई बार की वैल्यू मिल जाएगी। अगर सिमेट्रिक नहीं होगा जिस एक्सिस से, उससे हमें एक्स बार और वाई बार की फिर कैलकुलेट नहीं होगा। अभी इस सेक्शन में देखोगे तो इस सेक्शन सिमेट्रिकल कौन से एक्सिस से है, सिमेट्रिकल अगर देखोगे तो ये देखो ये वाला जो एक्सिस होगा ये इक्वली टू पार्ट में डिवाइड कर रहा होगा और हमें पता चल रहा है कि ये जो हंड्रेड है इसका डिवाइड बाई ये जो रेफरेंस एक्सिस हम ड्रॉ करेंगे ना, ये रेफरेंस एक्सिस, तो इससे हमें ये वाई बार डायरेक्टली मिल जाएगा। कितना टोटल हंड्रेड है तो डिवाइड बाई टू करोगे तो फिफ्टी एम एम आ गया, ये ये मिल जाएगा। लेकिन अगर मैं वाई एक्सिस ड्रॉ करूं तो ये नहीं पता चलेगा कि एग्जैक्टली कहाँ पर ये आ रहा है, ये कहाँ पर ये इक्वली एरिया डिवाइड कर रहा है, ये हमें नहीं पता चलेगा, ठीक है। यहाँ पर उसका रेफरेंस एक्सिस होगा, डैश डैश करके बता देते हैं, तो ये एक्स बार कैसे मिलेगा वो नहीं पता चलेगा, डायरेक्टली नहीं मिल पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको स्टेटमेंट लिख के बताना पड़ेगा। यहाँ पर सबसे पहले लिखेंगे कि this section, यहाँ पर लिख के बताएंगे कि this section is symmetrical about X axis. X axis के सिमेट्रिकल है तो वाई बार आपका डायरेक्टली मिल गया, कितना फिफ्टी एम एम आ गया, हंड्रेड डिवाइड बाई टू किया तो फिफ्टी एम एम आ गया। अब वाई बार मुझे कैलकुलेट करना पड़ेगा, तो वाई बार कैलकुलेट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये फिगर में हमने पार्ट डिवाइड करना पड़ेगा। तो ये मैंने पार्ट डिवाइड कर दिया, ये वन हो गया, और ये पार्ट डिवाइड कर दिया तो ये टू हो गया, और ये थ्री हो गया, ठीक है, समझ में आ गया। अब इसके मैं तीनों का सबसे पहले क्या करूँगा, एरिया और इसका रेफरेंस से इनके सेंटर के बीच का डिस्टेंस मुझे पता करना पड़ेगा। और जब भी एक्स बार फाइंड आउट करने हो तो हर एक्स वन और एक्स टू फाइंड आउट करते हैं, वाई बार में Y one Y two find out करते हैं, तो वाई बार तो कैलकुलेट करना नहीं है, तो वाई वन वाई टू तो कैलकुलेट करना नहीं है। यहाँ पर चाहिए क्या, X one X two. और एक चीज़ और मैं बता दूं यहाँ पर, ध्यान से समझना, मेरी बात को समझना कि अगर ऐसे कंडीशन दिए हों, ठीक है, ऐसे कंडीशन दिए हों तो कोई ज़रूरी नहीं है कि मुझे एक्स बार कैलकुलेट भी करने पड़े, ये चीज़ें भी मैं बता देता हूँ। हाँ, ध्यान रहे कि अगर मैं उसमें क्वेश्चन में बोला है कि आई वाई वाई भी फाइंड आउट करो, अगर सिर्फ मुझे I x S find out करना है तो मुझे एक्स बार कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है, आसानी से आप इससे कैलकुलेट कर लोगे, ठीक है। लेकिन अगर आई वाई फाइंड आउट करना है, आई वाई वाई मतलब moment of inertia about Y axis अगर कैलकुलेट करना है तब तो मुझे एक्स बार चाहिए। लेकिन एक ही मुझे यहाँ पर Moment of Inertia बोला है तो आई वाई वाई या I x S बोला नहीं है, तो यहाँ पर I x S से मैं निकाल लेता हूँ। अगर बोला हो तो आई वाई वाई भी निकालने के लिए तो आई वाई वाई भी निकाल लेंगे, ठीक है। अगर बोला हो तो हम वो भी निकाल लेते हैं, ठीक है। लेकिन नहीं बोला है तो बोला तो कुछ भी नहीं है, सिर्फ बोला है Moment of Inertia, तो हम आई ज़रूरत नहीं है एक्स वन एक्स टू ये या एक्स थ्री फाइंड आउट करने के लिए, मैं I x S find out कर लेता हूँ। और I x S find out करने के लिए ये एक्स एस कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट मेरा क्या हो जाएगा, अगर I x S मुझे कैलकुलेट करना है तो I X S one plus I X X two plus I X X three मैं कैलकुलेट कर लूँगा। ये तीनों को अलग अलग सेपरेट कैलकुलेट करके मुझे ऐड कर देना है। और मैं यहाँ पे बताते जाता हूँ, आई एक्स एस वन मतलब आपका I G one plus A one H one का स्क्वायर। अब देखो सेक्शन जो देखोगे, सेक्शन की मैं बात बताऊं, इस तरीके का आपका सेक्शन है, ये सेक्शन है, ठीक है, ये आपका पूरा सेक्शन है। और इस सेक्शन में आपका ये वाई यहाँ पर रेफरेंस है, ये आपका एक्स एक्सिस है, और ये वाई बार आपका दिया है, ये 50 है, ठीक है। और ये सेक्शन जो देख रहे हो, यहाँ से भी हाइट ये पूरा 50 ही है। समझ में आया, समझ में आ रहा है कि नहीं? अब इसके सेंटर से जो हाइट मैं बोलूँगा, यहाँ पर ध्यान देना, इसके सेंटर से जो हाइट बोलूँ तो ये कितना हाइट होगा, ये जो, ये जो हाइट एच होगा, ये यहाँ से जो इसका डिवाइड कर दोगे, यहाँ पे सेक्शन में देखो, मैं सेक्शन में फिगर में थोड़ा सा बता देता हूँ, फिगर में बताऊँ कि ये हाइट यहाँ से और यहाँ तक का डिस्टेंस कितना होगा, तो देख लो, ये टेन को मैंने ये यहाँ से लेके यहाँ तक का हाइट ये टोटल फिफ्टी है और इसका ये विड्थ टेन है, तो टेन का हाफ फाइव, तो फाइव इसमें से माइनस कर दोगे तो आपका वैल्यू मिल जाएगा। एच वन की ये जो है एच वन है ये मिल जाएगा कितना, फोर्टी फाइव हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो यहाँ पर लिख दोगे, पहला नंबर तो B D Q upon twelve, तो यहाँ पर ये कितना है साइज मैं थोड़ा देख लेता हूँ, फिफ्टी है, ये टोटल आपका फिफ्टी है और ये आपका टेन है, तो ये फिफ्टी इंटू टेन का Q B D Q upon twelve, ये हो गया आई जी वन का।
एरिया फिफ्टी इंटू टेन कितना हो जाएगा, फाइव हंड्रेड, ये एरिया हो गया। और एच वन कितना मिल रहा है, एच वन फोर्टी फाइव, मैंने बताया कैसे ये फोर्टी फाइव आया, कैलकुलेट कर लो। जब इसको कैलकुलेट करोगे, यहाँ पर ध्यान देना कि जब इसको आप कैलकुलेट करोगे तब आपकी वैल्यू क्या आएगी वो यहाँ पे कैलकुलेट करके मैं बता देता हूँ। सबसे पहले क्या कर लेना, दोनों की अलग-अलग वैल्यू निकाल लो, या तो चलो कोई बात नहीं मैं बता देता हूँ। सबसे पहले क्या करो, टेन का क्यूब कर लो, टेन का क्यूब करोगे थाउजेंड आएगा, इंटू फिफ्टी कर लो, डिवाइड बाई ट्वेल्व कर लो, आपकी वैल्यू जो आई है उसमें प्लस करो और ब्रैकेट में लिखो, क्या लिखना है, फोर्टी फाइव का square into five hundred, bracket close कर दो, इक्वल कर दो, तो आपकी वैल्यू जो आ जाती है वो आ जाती है one point zero one six into ten power six आ जाएगा। ये आपको मिल गया। फिर उसके बाद से आई एक्स एक्स टू चाहिए, आई एक्स एक्स टू के लिए I G two plus A two H two square आ जाएगा। अब उसका सेक्शन कैसा है, ये वाला सेक्शन है। अब दोनों में सेक्शन में देखोगे, कॉमन चीज़ें मैं बता दूं, यहाँ पर आपका रेफरेंस एक्सिस है और यहाँ से ये इसके सेंटर पे ही उसका y की वैल्यू भी आ रही है, मतलब यहाँ पे h की वैल्यू क्या हो जाएगी, h की वैल्यू जीरो हो जाएगी, ठीक है, h की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, क्योंकि यहीं पर इस सेक्शन का भी सेंटर यहीं पर आ रहा है और एक्सिस भी यहीं पे है, तो ये h की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगा। यहाँ पर मुझे सिर्फ क्या चाहिए, पहले नंबर तो साइज़ मैं देख लेता हूँ, साइज़ जो दिया हुआ है वो कितना दिया हुआ है, टेन इंटू दोनों तरफ टेन टेन माइनस कर दोगे तो एट्टी हो जाएगा, ये हाइट इसकी एट्टी हो जा रही है, ये एट्टी हो गया और ये टेन हो गया, तो ये टेन इंटू एट्टी का क्यूब अपन ट्वेल्व हो जाएगा और ये तो जीरो हो जाएगा क्योंकि एच की वैल्यू जीरो है, तो यहाँ पर डायरेक्टली मिल जाएगा आपकी वैल्यू कितना आ जाएगा। सबसे पहले क्या करो, एटी का क्यूब करो, क्यूब निकालें, फिर इंटू टेन करो, डिवाइड बाय ट्वेल्व करो, जितनी वैल्यू आ रही है ई एन जी दाब दोगे तो आपको पावर में बता देगा कितना आ जाएगा, zero point four two six into ten power six आ जाता है, ये एम एम फोर आ गया, तो ये आपको मिल गया। फिर उसके बाद से आपको आई एक्स एक्स थ्री निकालना है, तो ये कैसे मिलेगा, आई जी जो आपका I G three plus A two H three A three H three square, और ये जो होगा ना एकदम same I X X one के बराबर होगा। क्यों? क्योंकि हाइट भी उसकी उतनी ही है, एरिया भी उतनी ही है और बी और डी भी उतना ही है, तो इसके ही बराबर हो जाएगा। और कितना वैल्यू आया था देख लो, one point zero one six आया था, One point zero one six M M raise to power four आया था। तीनों को ऐड कर लो, तीनों को ऐड कर लेंगे तो कितनी वैल्यू हो रही है, I X X equal to क्या आ जाएगा, तीनों को ऐड कर लो, एक one point zero one six into ten raise power six plus एक की वैल्यू कितनी आई है zero point four two six into ten raise power six, और इसकी भी वैल्यू कितनी है one zero one six into ten raise power six. यहाँ पे लिखना भूल गया था टेन रेज पावर सिक्स। हाँ, अब ये तीनों को ऐड करोगे तो कितना वैल्यू आ जाता है, one point zero one six six into two कर दो और प्लस कर दो पॉइंट फोर टू सिक्स, तो वैल्यू आ जाती है आपकी two point four five nine into ten raise power six M M raise to power four. आपका आई एक्स एक्स ये कैलकुलेट होके आ जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से आप कैलकुलेट करोगे और आसानी से आप कैलकुलेट करके यहाँ पे बता सकते हो। तो ये मैंने सारा कैलकुलेट करके यहाँ पे बता दिया है। इस तरीके से आप कैलकुलेट करके आसानी से इस तरीके के जो भी क्वेश्चन होंगे, अगर आई वाई वाई भी निकालना हो तो इसमें एक्स बार आपको कैल-, कंपलसरी एक्स बार निकालने पड़ेंगे, तभी तो पता चलेगा कि उस एक्सिस से उनके सेंटर का लेंथ की डिस्टेंस कितना है। ठीक है, तो वो चीज़ें निकाल के फिर बाद में आई वाई वाई भी निकालेंगे। आई वाई वाई जब निकालोगे ना तो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, हिंट बता देता हूँ, तब ये से इस तरीके से सेक्शन समझ लेना। मैं यहाँ पे थोड़ा सा बता देता हूँ कि ताकि आपको आइडिया मिल जाए। इस तरीके का सेक्शन समझ लेना, इस तरीके का, और ये समझ लेना ये वाई वाई है। ठीक है, और ये वाई वाई का मतलब यहाँ से आपको एक्स बार, ये, ये एक्स बार मिला होगा। ठीक है, तो ये आपका वैल्यू ये फिफ्टी है, ये सॉरी ये हंड्रेड है, ठीक है, और ये फिफ्टी है और ये फिफ्टी है। ठीक है, आपने ये सेक्शन डिवाइड इस तरीके से किया था, तो पहले का ये, दूसरे का ये, तीसरे का, इस तरीके से करोगे तो यहाँ पर देखो पहले का करोगे तो ये टेन, ये टेन होगा, ठीक है, और ये फिफ्टी होगा, तो ten, ten into fifty Q upon twelve करोगे, प्लस एरिया आपका ten into fifty five hundred होगा। एच वन जो करोगे, जब ये एक्स बार मिला रहेगा ना, तो एक्स बार और इसके बीच का डिस्टेंस जो भी होगा, इसके बीच का जो आपका जो भी इसका सेंटर होगा और इसके बीच का जो डिस्टेंस होगा वो आपका एच वन आएगा। इसके और इसके सेंटर के बीच में जो करोगे एच टू आएगा, इसके और इसके सेंटर के बीच में जो करोगे तो एच थ्री आएगा। तो इस तरीके से कैलकुलेट करोगे तो आपका वाई, जो आई वाई वाई है वो तीनों का आपका कैलकुलेट होके आ जाएगा। तो ये टेक्निक यूज करो और अपने आप को बेस्ट बनाते रहो, तो देखते रहो और अपने आप को बेस्ट बनाते रहो। तो thank you for watching this video. इस तरीके से आपका ये क्वेश्चन नंबर टू जो है, जिसके आठ क्वेश्चन थे, वो सारे सोल्यूशन हो गए हैं। तो देखते रहिए और अपने आप को बेस्ट बनाते रहिए।